हेलो फ्रेंट्स कुट मार्निंग विल्कम इन जड़ी ऐसे कंड में जड़ी ऐसे कंड में आपसे फ्रेंट्स का बहुत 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 बिलकम है और तूड़े वी विल टीच दा हिंदू एडिटोरियल और नियूज अनल्सिस पार्ट जैसा कि आप सभी को पता है आप लोग के सिग्मेंट को पूरा का पूरा कवर करता है और वो एकोनामी का जो सेक्टर से वो यह है कि जो इंडिया का मैनुफेक्टरिंग से वो मजबूत क्यों नहीं रहा 1991 के बाद नए आर्थिक पालसी लागो की गई लेकिन उस आर्थिक पालसी के तहट जो कुछ भी लागो किय जा गया भारत का जो विनिर्मार छेत्र है वो डाउन क्यों रहा विनिर्मार छेत्र बैस्वी कस्तर पर प्रतियसपर्धी क्यों नहीं बन सका उसको प्रतियसपर्धी बनाने के लिए क्या करना होगा तमाम इसे कुश्चन्स आपके आज पूरा का पूरा यह जो डाउट है चाइना ने अभी सी और सी फ्लाइब यानि कि सेंटरल एसिया के देशों के लिए एक पालसी लेकर के चली उसके साथ मेटिंग की उसके बिसे में पूरा का पूरा है उसके बगल का आर्टिकिल अभी भारती सांखे की कारियाले ने एक आंकड़ा जारी किया जी बिये को लेकर जो भारती पहलवान संग की अध्यक्ष है तो यह पूरा का पूरा आर्टिकल को जहां पर आपका बहुत बड़ा सिगमेंट है वो पूरा का पूरा जो आर्टिकल है उसको हम लोग देखते हैं और बहुत ही सीरियसली ठंग से उसको कबर करते हैं तो यहां पर जो बात कही जा कह रहे हैं कि जो भारत का बिनिर्माल सेक्टर से वो बिनिर्माल सेक्टर ठीक ठंग से काम नहीं किया उस बिनिर्माल सेक्टर में सुधार की आवसकता है और वो बिनिर्माल सेक्टर एक तरीके से फेल रहा भारत का एसा क्यों कह रहे हैं और उस पर सवाल भी उठना जायज सवाल क्या उठ रहा है कि वेन इंडिया साफ्ट बेर सर्विस सिक्टर वेर बूमिंग इसका मतलब है कि जब भारत का सर्विस सिक्टर ठीक है जब भारत का सर्विस सिक्टर क्या कर रहा था बूम कर रहा था आगे लेकर के जा रहा था निर्यात कर रहा था पैस्वी कस्तरप् क्यों नहीं उभर करके आया सेवा चेतर से वो आगे क्यों नहीं निकल पाया भारत का बिनिर्मार चेतर सुरू से ही डाउन क्यों रहा जबकि बहुत जादा सुधार भी किये गए तो यहां पर राइटर कहते हैं कि जो maximum successful economy है उसमें जो industrial expansion होता है यानि कि जो industrial development होता है सबसे पहली priority उनकी वही होती है industrial development को लेकर के यानि कि एक तरीके से जो अध्योगिक विकास होता है उसको लेकर के सबसे पहली priority इन देसों की होती है दूसरा जो 1991 में new economic policy आई नई आर्थिक नीत जो लिबरेज उधारी करण और अध्योगिक करण ये जो 1991 की policy निकल करके भारत सरक सरकार लेकर के आई वो उसमें जो focus किया गया था पूरा का पूरा manufacturing sector पर ही focus किया गया था और manufacturing sector को बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा टैरिक को कम कर दिया गया license permit राज को खत्म करने के दिशा में प्रयास किया गया वो कम कर दिया गया लेकिन इसके बावजूद जो GDP GDP growth होता है GDP growth GDP growth में manufacturing sector का जो share economy में वो इंपरेटली यानि कि सकार आतमक रूप से नहीं बढ़ पाया उसका जो प्रभाव है जो effect है वो एक प्रभाव साली धंग से growth नहीं कर पाया तो यह writer का कहना है अब इसके आगे जो बात निकल करके आती है वो यह है कि 19 इंडिया का जो manufacturing sector से 1901 के बाद से उसमें जो निर्मित उतपादों की स्रेडी और गुडवत्ता दो के दोनों बढ़ी यानि कि writer कह रहे हैं कि जो 1991 में सुधार किया गया था उस सुधार के बाद भारत का जो बिनिर्मान सेक्टर है उसमें जो उतपाद निर्मित होते हैं वो और उतपाद के से अलावा जो उतपादों की गुडवत्ता होती है उसमें प्रभाव साली भंग से बृद्धी देखी गई लेकिन होता क्या है कि बिनिर्मान का जो बिस्तार होता है वो बिना उतपादित वस्तूओं की बढ़ती गुडवत्त और बिवित्ता कि ये सब जो है कि आयकी आसम पूरा होल बिस्तार नहीं करेंगे वही यहां पर कहा जा रहा है कि जो बिनिर्मार सेक्टर से जब तक आप उसका बिस्तार नहीं करेंगे विस्तार का मतलग पूरे जितना कंट्री है वहां तक बिस्तार निर्यातस्तर पर बिस्तार एक बिस्तार साली एकॉनमी की बात यहां पर की जा रही है जो व्यापक यानि कि इस्प्रीट तरीके से मैनुफेक्चर को आपको बिस्तार करना होगा और उसके बिना यानि कि बगएर बिस्तार के आप चाहे प्रोडक्ट की गुडवत्ता बढ़ा लें चाहे उसकी बिवित्ता बढ़ा लें यह सब केवल और केवल ज में काम किया और वो एक निश्चित लोकेशन पर है तो उससे संबंधित लोगों की आए बढ़ गई उससे रिलेटेट लोगों की आए बढ़ गई लेकिन बाकी लोगों की कम हो गई यानि कि manufacturing sector जो है वो पूरी की पूरी जनता से जुड़ा हुआ नहीं है में बात ये थे अगर manufacturing सेक्टर को जब तक आप पूरी जनता से नहीं जुड़ोगे अपनी पूरी population के साथ connectivity नहीं बढ़ाओगे तब तक ये जो आय की असमानता है ये बढ़ती ही रहेगी और इसमें आप कोई भी सुधार प्रमालफारेडंस से नहीं कर सकते हो जो बिनिरमाल सुधार हुआ वो 1991 में नियो एकोनामिक पालसी हुआ था पहली बात दूसरी बात यह है कि 1991 के बाद से संदो हज्जार चोदह में मेक इन इंडिया जो वर्तमान भारत के प्रधान मंतरी हैं स्री नरेंद्र पत्यक्ष बिदेसी निमेस वो क्यों कहा गया क्योंकि देखिए यहां पर एक कांसेप्ट होता है कांसेप्ट यह होता है कि जब economy में और्थ बेवस्था में घरेलू अस्तर पर पूझी की कमी होती है capital जो निर्मार होता है यानि कि GDP to capital भारत का GDP ratio है capital में GDP से ही capital निर्मित होता है वो minimum 35 के इबब है तो बहुत ही कम है तो इस तरीके से जो capital क्योंकि अगर आपके पास capital है तो आप investment की दिशा में जाओगे investment करोगे तो हर sector ग्रो करेगा तो capital की है कमी अब economy में अगर capital की कमी है तो आपको capital के लिए कहां से प्रबंधन करना पड़ेगा जाहर सी बात है बिदेशी प्रत्यक्षनी में सिया तो आप करिए या तो बिदेश से loan लीजिए या तो public से लीजिए लेकिन जब public के पास पैसा होगा तब वो देगा तो इसमें क्या है ब्यासतर में कटावती की जाती है मतलब जितनी भी process होते है capital को निर्मित करने के उतने process से capital निर्मित किया जाता है अभी हाल ही में क्या हुआ recently में कि उतपाधन से जो जूड़ी प्रोट्साहनी होजना है उसको लेकर के आया गया जिसमें जो certain product हैं उस पर सबसीड़ी परदान की जा रही है लेकिन इतने के बावजूद यानि 91-2014 अभी जो प्रोशाहनी होजना लेकर के आई सबसीड़ी दी गई इसके अलावाद जितनी भी राज्य सरकार के द्वारा या केंदर सरकार के द्वारा जो कुछ भी manufacturing की sectors में किया जाता है किया गया लेकिन उसका जो effect निकल करके आया वो प्रभाव साली नहीं रहा है कहीं कहीं उसमें like रहा है वो एक जो output निकलना चाहिए वो निकल करके नहीं आया अब यहाँ पर राइटर जो है अपनी बात कह रहे हैं कि संद 212-23 में जो राश्ट्री आये का पहला अग्रिम अनुमान था वो उसकी चर्चा की जा रही है कि राश्ट्री आये के पहले अग्रिम अनुमान में जो बिनिर्मार सेक्टर का ग्रोथ है वो 1.3% है पहली चीज और ये क्रिसी और सेवाच सेक्टर से भी कम है अब आप समझ सकते हैं कि जो industrial economy है उनका सबसे strong part क्या होता है manufacturing सेक्टर होता है manufacturing किसी भी देश का एक रिड की हड़ी होती है अगर manufacturing सेक्टर से strong है तो आपका service सेक्टर भी फुल्फिल करेगा और agriculture सेक्टर भी फुल्फिल करेगा लेकिन भारत का क्या है कि जो बिनिर्मार छेतर है वो उसका जो growth है 1.3% है और ये राश्ट्रियाय का जो पहला अग्रिम अनुमान आया है सन 2022-23 में वो है और ये जो growth दि growth हुआ है, इतना ज़्यदा कम है तो ये जो नीतिकत पहलों की उपस्थती में जो बिकास की कमदरों के नीरंदर ता, जो बिनिर्मार बिंदुपर केंद्रित थी अब वो जो है सन्रचनातमक छेतर में वापस आ रहे है यानि कि जो नीतिकत पहलू किया गया था बिनिर्मार सेक्टर को इस्टांग करने के लिए जो पालसी लाई गई थी, वो कम दर पर लगातार बढ़ रही थी, यानि कि ग्रोथ कर रहे थी लेकिन उसमें कोई प्रभावसाली नहीं था, और यह बिनिर्मार सेक्टर पर ही फोकस थी अब वो जो है ट्रांस्फार्म हो रही है संरचनात्मक छित्र में वापस आ रही है अब निजी कारिक्रम था एक प्राइवेट इवेंट था वहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर गए थे और उनको बोलना था इस पीज देना था तो वह अपना जो वह सेक्टर से क्या कहते हैं प्राइवेट सेक्टर है उसके बारे में उनको बोलना था और वहाँ पर कार्पुरेट के लोग भी बैठे थे कार्पुरेट सेक्टर से के लोग आपस में बैठे थे तो उनके समने उनको बोलना था तो यहाँ पर जो निजी कारिक्रम में फानेंस मिनिस्टर की चर्चा की गई यानि कि finance minister थे कार्पोरेट के लोग थे और भी लोग थे जो उद्योग घराने के लोग होते हैं वो भी थे वहाँ पर जो चर्चा निकल करके आई वो ये थे कि manufacturing sector को हम मजबूत करने की क्या आवज सकता है जिससे job creations में help मिले मतलब नौकरी के आउसर बढ़ें दूसरा growth rate बढ़े एकानमी में growth का sectors बढ़ें तो finance जो minister थे उन्होंने corporate sector को संबोधित किया कि private sector ready है क्यों ready है क्यों हमने takes rate को कम कर दिया है जो doing a business है उसको हमने improve किया है public investment को improve किया है और हमारा जो capital expenditure है वो 18.5% तक grow हुआ है इसमें वो 18.5% पर है पिछले budget के हिसाब से तो हम तो तयार हैं यानि कि private sector finance minister कह रहे हैं कि हमको जितना सुधार करना है वो तो हम कर रहे हैं और उसके लिए we are ready लेकिन अब वो private sector से पूछ रहे हैं कि क्या आप ready हैं क्या आप इस सुधार को देखने के लिए ready हैं ये सुधार आप के लिए जो हमने सुधार किया है ये सुधार आप इसके अनकूल अपनी जो बेवस्था है उसको लेके आने के लिए आप ready हैं तो private sector भी अपना कह रहा है private sector को finance minister कह रहे हैं कि private sector को भी अब जो है आगे आना चाहिए सरकार दोरा क्यों कह रहा है क्यों कह रहा है क्यों कि सरकार के दोरा अनकूल उपाय किया गया है और उमीद है कि manufacturing sector जो है इन उनकूलों से ये जो उपाय किया गये है उससे आगे निकल करके आएगा उद्योग नेता आगे आए और विनिर्माट sector को आगे बढ़ा है ये पूरा का पूरा जो है चर्चा में निकल करके आया अब हो क्या रहा है कि जो बिचार किया जाना है demand sector पर बिचार किया जाना है मांग को ले करके बिचार किया जाना corporate जो दर थी उसको घटा दिया गया COVID-19 जो आया था उसके चलते सरकार के द्वारा बहुत सारी योजना है लाई गई loan को जो है loan में subsidy दी गई कुछ पैसे तक loan को मुफ्त कर दिया गया और सरकार द्वारा बिनिर्माट sectors में उच्छाल के लिए बहुत सारी जो है guarantee क्रित योजना लाई गई तो यह जो supply side होता है capital को ले करके एक तरीके से वो पूरा किया गया supply side को जो है उसको ले करके कारवाई जो होनी थी वो हुई लेकिन जो मांग पक्ष है उस पर अभी बिचार किया जाना है क्यों? क्योंकि जो मांग पक्ष है सबसे बड़ी चीज की household यानि घरेलू मांग घर की मांग, आवास मांग, स्वास्त, सिक्षा, भोजन ये सब को आप अस्थगित नहीं कर सकते मतलब इन में से एक को भी आप रोक नहीं सकते है और भोजन क्या होता है? भोजन जो है मांग पक्ष की बृद्धी को रोकता है अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको confusion होगा लेकिन वो confusion मैं दूर कर दे रहा हूँ क्योंकि मांग पक्ष पे यहाँ पर राइटर कर रहे हैं कि मांग पक्ष की बृद्धी मांग पक्ष जो है यह economic growth को रोकता है वो एक spectrum मतलब की एक particularी कर रहे हैं एक sector पर कर रहे हैं क्योंकि जो भारत की जनसंख्या है वो बहुत ज़्यादा है और भारत की GDP बहुत कम है जो प्रतिप्यक्ति आए है वो और भी कम है तो जो भारत में भोजन पर क्या होता है कि बहुत बड़ा हिस्सा खर्च किया जाता है और जब अगर किसी परिवार की आए 100 रुपए है और उसमें से 80 रुपए 70 रुपए उसने भोजन पर खर्च कर दिया 10 रुपए स्वास्थ सेवाओं पर खर्च कर दिया तो बचा 20 रुपए 20 रुपए में और कौन सी मांग जनरेफ होगी जो अध्योगिक घरानों को प्रोशाहित करेगी कि वो अपने कमपनी का उत्पादन बढ़ाएं तो इस हिसाब से भारत में क्या होता है कि भोजन पर बहुत ज़्यादा खर्च किया जाता है और उद्योग जो नेता होते हैं जो इंडरस्टियल छेतर के खिलाडी होते हैं उनका इस पर कोई नियंत्रों नहीं है अमीर देशों में क्या होता है जो USA है जैसे सिंगापूर USA जो भोजन और आय का जो अनुपात है वो बहुत कम है यानि कि भोजन की तुलना में वहाँ जो भोजन पर खर्च किया जाता है वो भारत की तुलना में बहुत कम है रिचस्ट कंट्री है वहाँ पर जनसंख्या कम है तो इस हिसाब से जब भोजन पर maximum खर्च हो जाएगा तो अन की मांग कैसे होगी और निर्यात की जो संभावना है वो किसी अर्थ ब्यवस्था का बिनिर्मार छेत्र संकीरड घरेलू बजार की दर को किनार कर सकता है यानि कि यहाँ पर निर्यात की संभावना इसलिए कहा गया है क्योंकि अगर यहाँ पर घरेलू मांग यह जो पूरा-पूरा सेक्टर है घरेलू मांग के उपर है अब ट्राइटर कर हैं कि घरेलू मांग में तो आपका सबसे बड़ा हिस्सा भोजन पर चला जाता है और उस पर आपका कोई नियंत रढ़ है नहीं अगर आप निर्यात की संभावना देखें यानि कि बाहर एक्स्पोर्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह जो अर्थब्यूस्था का मैनुफेक्चरिंग सिक्टर है यह जो छोटा घरेलू बाजार है उसको तुद्दर गिनार कर सकता है जैसे एक्जामपल के रूप में इन्होंने यही एक्जामपल दिया जो पूरुवी एसिया के छोटे देश हैं वो प्रभावसाली बिनिर्मार छेत्र की अस्थापना अपने अहान ना कर पाते अगर वो घरेलू बाजार पर निर्भर रहते तो भारत को भारत भी इसी तरीके से कर सकता है कैसे कर सकता है अब उस पर ये भारत को सला दे रहे हैं कि भारत भी इस तरीके से अपनी योजना को लांच करते हुए लेकर के चल सकता है लेकिन उसके लिए भारत को एक पालसी अपनानी होगी भारत कैसे कर सकता है भारत के लिए कह रहे हैं कि अपना जो इनका बिनिर्मार सेक्टर से जो बिनिर्मार जो मैनुफेक्चरिंग सेक्टर से इंडिया का उसको बहुत ही प्रभावसाली बनाने का मतलब है कि उसको जो है एक बैस्विक लेबल पर ले करके आना होगा अब यह पूर्वी एसिया से तुलना कर रहे हैं कि जो पूर्वी एसिया देश है उससे अगर हम तुलना करें तो वो सफल क्यों है पूर्वी एसिया में जो मैनुफेक्चरिंग से वो भारत की तुलना में बहुत जादा निर्यात करता है तो पूर्वी एसिया क्यों सफल है क वो एक्तम मजबूत होना चाहिए उसमें कोई कटावती नहीं होना चाहिए और इन्फराइंस ट्रिक्चर सरकार द्वारा पोसित होता है दूसरा आपका जो इसकिल डिवलपमेंट होता है जो वरक फोर्स है जानि कि जो कार्यबल है उसकी जो गुडवत्ता होती है वो आपका इस्ट्रांग होना चाहिए यानि कि जो आपके स्रमिक हैं उनके अंदर क्वाल्टी होनी चाहिए यह दोनों अगर आपका इस्ट्रांग है तो जो एकॉनमी में कास्ट होता है यानि कि जो उत्पादन होता उसका लागत कमा जाता है और देश के द्वारा जो उत्पाद होत पूर्वी एसिया के देश हैं वो भी अपना जो निर्यात होता है वो समुद्र के ही रास्ते होता है अब भारती निर्यातकों के सामने समस्यां यानि कि भारती जो निर्यातक हैं वे कौन कौन सी समस्या का सामना कर रहे हैं अब वो जो समस्या का सामना कर रहे हैं उनके लिए कौन सी समस्या हैं सबसे बड़ी जो समस्या है निकल करके कि उत्तर भारत की जो कंपनी है वो बंदरगाह तक कैसे पहुंचेगी बंदरगाह तक कि जिस पर हम कुछ कह नहीं सकते हैं सिंगापुर में होता क्या है कि भारती जो बंदरगाहों पर जहाज लगते हैं उसको बदलने के लिए बहुत अधिक टाइम की जरूरत होती है दूसरा अभी एक हाली में केरल के ब्यापारी का बयान आया था कि उनको जो है राज के बाहर जो बंदरगाह हैं वो यूज करने के लिए कहा जाता है तो इस तरीके से ये सब भारती जो निर्यातक होते हैं ये उनके लिए चुनोती बन जाती है कि वो कैसे अपने ब्यापार को लेकर के चलें कैसे एक अच्छी फैसल्टी पाएं तो ये सब एक चुनोती बन करके आती है भारती नियर्यात को के सामने और वो जो है भारती नियर्यात तक इस तरीके से एक सफल एक्सपोर्ट सते प Progress भारत नहीं बन पाते अब यहां पर जो नियर्यात के लिए बहुत माने रखती है वह है कि प्रिवान एक बड़ा रख होता है आपको पता है f حके быть अ County प्रोडक्ट खराब हो जाते हैं उसके निप्टान की जो सेवाएं होती हैं वो आपका बहुत ही इस्ट्रांग होना चाहिए यानि कि केवल और केवल परिवहन के अलावा ये सब्भी बिजली अपसिष्ट सेवा अंतरिक्ष सेवा ये सब निर्यात में बहुत बड़ा माइने रखती है अब इसके अलावा भारत में जो सिक्षा है उस पर ये बात कर रहे हैं कि जो भारत में सिक्षा का परड़ाम है वो इंडरस्ट्रियल देसों से अपनी तुलना कर रहे हैं कि भारत में सिक्षा का जो परड़ाम है वो उसकी थोड़ा सा ये तुलना कर रहे हैं कि सि तो ही रैंक निकाली गई, प्रोग्राम फार इंटरनेशनल स्टूडेंट असेस्टमेंट रिवेल्स ये एक संस्था है, जो 75 देशों की रैंकिंग निकालती है, ये इस्ट एसिया उसमें सीर्स पर आया, इंडिया बहुत मुश्कल से अंतिमस्थान पर आया, तो अगर बीद अंग्या में वह बहुत ही कम है, इस्कूली बच्चों के लिए जो ये टेस्ट लेता है, कि बच्चे पढ़ पा रहे हैं, नहीं पढ़ पा रहे हैं, कैसी एजुकेशन से, वह बहुत ही कम है, और अगर इंडियान इन्वर्स्टी के बीशा में देखें, यानि कि इंडियान इनिवस्टी में graduate अस्तर पर इस तरीके की कोई छमता ही नहीं है और इंडियन जो इनिवस्टी है उसमें रोजगार छमता की कमी है ये सब को पता है भारती प्रोध्योग की तक इसका विस्तार हो चुका है कि जो इंडियन प्रोध्योग की इंडियन टेकनोलोजिकल इंस्टि यह हुआ है जो सारीरिक स्वर्म से बचना चाहते हैं तो ये तो इंडियन इंविस्टी के बारे में है अब इंडियन economy policy क्या काम की कि जो एंडियन economy policy 1991 में आई थी वो तो manufacturing sector से लेकर करके आई थी लेकिन भारत में क्या है कि हर समय जो भी पालसी बनती है उसमें दो चीज़ों को निगलेक्ट कर दिया जाता है एक एजुकेशन सेक्टर्स को हर जगे एक अलग उसके लिए संस्थान बनाई गए है उसमें होता जाता कुछ नहीं है दो चार चार दस साल बीतता है तो एक रिपोर्ट आ जाती है और जब रिपोर्ट आती है तो हो हला मसता है और इस रिपोर्ट को लागू कर दिया जाता है बाकि सारी की सारी बिवस्था वैसे ही चलती रहती है तो राइटर करहें कि इंडियन एकोनामी की पालस हो इसका कहीं कोई मुल्यांकर नहीं बेवसाइक प्रसिक्षन जो संस्थान है उसकी इस्थिति का कोई अप्चारिक मुल्यांकर नहीं और जो बेवसाइक प्रसिक्षन संस्थान है वो बहुत दूर है बहुत कम है योजना आयोक यानि कि जब योजना आयोग का अस्तितु था तब उसने एक रिपोर्ट निकाले थी कि जो भारती युवा तकनीक रूप से प्रसिक्षित है वो केवल 5% है और जब कि जो दक्षड कोरिया है साउथ कोरिया उसमें जो निकल करके आ रहे हैं वो 85% है अब आप खुद बताएए कि 85% वाला आगे करेंगे तो यह जो बात निकल करके आ रही है इंडिया के विसे में खास करके जो इन्वर्स्टी के विसे में उसकी सिक्षा के विसे में बात निकल करके आ रहे हैं अब वही राइटर करें कि एसी स्रम सक्ति के साथ जो भारत सपना देख रहा है बिनिर्माल सेक्टर के छेत तरीके से भारत कभी भी ग्लोबल अस्तर पर एक बिनिर्माण सक्टर ग्लोबल अस्तर की तो बात छोड़िये डोमेस्टिक अस्तर पर घरेलू अस्तर पर भी नहीं बन सकता अब इसमें करना क्या है 1991 की जो पालसी थी वो बिनिर्माण को मजबूत करने के लिए आई थी ब्यापार और द्यूगिक नीत में इसने आमूल चूल परिवर्तन किया गया ताकि बिनिर्माण को मजबूत किया जा सके अंदेखी किसका किया गया इसकूली सिक्षा को इसकूली सिक्षा में ब्यवसाइ इन सब में कोई भी जो अंदेखा किया गया है इन सब में आपको सुधार करना होगा जब तक आप इन सब सेक्टरों में सुधार नहीं करेंगे तब तक केवल कानून के माध्यम से आपको कुछ भी प्राप्त नहीं होना है आप इतना जान लीजिए आप केवल कानून लाइए धारा लाइए कानून और धारा लाकर के आप यह कहिए कि हम सेक्टर को सुधार कर लेंगे तो यह impossible है इस तरीके से यह possible नहीं है कि कानून और धारा से आप लेकर के चल सकें अब यह पूरा का पूरा आर्डिकिल जो था बिनिर्माल सेक्टर पर ही था कि भारत के जो बिनिर्माल सेक्टर हैं उसको इस्ट्रांग करने के लिए आपको कौन-कौन से कदम उठा करके लेकर के चलना है अब यहां पर देखिए एक जो है सी प्लप जो निचला वाला आर्टकिल है यानि कि फारन पालसी को लेकर के यह सेंट्रल एसीन फारन पालसी यह वाला जो आर्टकिल है अब इस पे हम बात आते हैं इस पे करते हैं पूरी की पूरी बात यह सेंट्रल एसी में अभी क्या हुआ कि जो चाइना है आपको पता है कि चाइना बहुत ही एग्रेसिव कंट्री है एग्रेसिव कंट्री का मतलब की एक तरीके से हर सेक्टर्स में चाहे वह कोई भी सेक्टर्स हो, मलेटरी, एकोंटमी और जो भी सेक्टर्स हो, उसमें हो क्या रहा है कि चारी न के द्वारा अभी Central Asia में, चारी न को सिंट्रा इसेकर," में उसमें एक meeting appointment किया गया , होस्ट किया गया चाइना की द्वारा जो Central Asian country है Central Asia कंटरी को एक बुलाया गया और वो जो चीन का सहर था सियान सहर था 18-19 मई को ये जो है 18-19 मईए चीन ने 18-19 मईए के बीच जो चीन है वो C और C5 सम्मिट का आयोजन किया कौन से सिटी में? सियान सिटी में और इस तरीके का ये पहला अपना सम्मिट का जो आयोजन होता है इस तरीके की पहली सम्मिट थी इसमें जो Central Asia के कंट्री सामिल थे वो पांच कंट्री थे कजागस्थान, किरिगिस्थान, ताजगिस्थान, तुर्कमेनिस्थान, उजबेगिस्थान ये पांचों कंट्री अभी जो चाइना का सम्मिट हुआ है उसमें सामिल थे और इस तरीके से जो ये सम्मिट हुआ है उसमें ये सारे देश फ्यूचर में यानि भविस में बाइलेटरल रिलेशन्स के लिए भी मार्ग पर सस्त करेंगे ये जो 6 कंट्री हैं ये यानि कि चाइना और ये 5 सिंट्रल एसिया के कंट्री ये किस पे फोकस्ट हैं बिल्ट एं प्रोग्राम लाया गया था उसमें ये लोग सम्मिट हैं और उसकी जो है दसमी वर्सगाट थी तो उसकी दसमी वर्सगाट पर इन लोगों का जो है सम्मिट हुआ और जो जिस पर साइन किया गया जो मुमेरेंडम निकल करके आया जिस पर डिसकस किया गया कि एक नए तरल सिल्क रोड प्रोग्राम रिजिनल जो छेत्रवाद होता है जो अतिवाद होता है आतंकवाद होता है उन सब पे विस्तार पुरुबग चर्चा की गई तद यह था कि जो यह आवयोजन किया गया था चाइना सिंट्रल एसिया समिट यह फ्यूचर में बाइनियल समिट द इस पर बहुत सारे लोग जो उनका द्रिष्टकूर है वो कर रहे हैं कि यह चाइना की विस्तारवादी पालसी का एक रिजन है को वो छेत्र में बिस्तार करना चाहता है और रसिया की महत्वाकांची कहीं न कहीं वो रसिया की जो महत्वाकांचा है कहीं न कहीं उस पर चु कर रहा है, लेकिन यह जो तरीका है, यह valid argument हो सकता है, लेकिन अगर इसको देखा जाए तो यह केवल और केवल एक dynamic जो परिवर्तन सीलता होती है, उसको जो original complex होता है, यानि कि जो छेतरिय जटिलता होती है और गतसीलता होती है उसको रिफिलेक्ट कर रहा है इस तरीके से ये चाइना को उपर जो लोग ब्लेम कर रहा है उससे ये बचा रहा है और एक्जामपल दे रहा है कि सन 2022 में हुआ क्या था कि जो कैरिन इंडोनमेंट होता है इंटरनेशनल पीस के लिए इसी साल जो रसियन प सिंट्रल एसिया के कंट्री हैं सिंट्रल एसिया के जो प्रिसिडिन्ट है वो मास को 9 माई को विक्ट्री किये यात्रा किये जो 9 माई को जो वहां पर परेड़ दिवस होता है तो उसके लिए वो सोबियत जो वहां के रसिया में वो लोग अपनी यात्रा किये जो सोबियत है वो यह जो यात्रा है वो यह भी दरसाता है कि जो पूर्व सोबियत संग था वो इस छेत्र में अपनी जो इंटरनेशनल इंगेजमेंट है जो रिजनल बैनल्स है उसको मिंटेंड करने के लिए प्रतिबद्ध है ऑब यहाँ पर जो Central Asian Country की जो पालसी की बात कर रहे हैं कि जो Central Australian Country है वो अपनी जो फारेंड पालसी लेकर के चल रहे हैं वो सक्सेस्फुल इंपलीमेंट कर रहे हैं various sectors में, multi-vector sectors में, ये लोग अपना जो है, लेकर के चल रहे हैं। रसिया-चाइना, एक्सिस के अलामा भी ये लोग और जगहों पर शम्मिट लेकर के चल रहे हैं। इस तरीके से आप इनको एक successful parent policy का उधारन कह सकते हो। अब इस संदर में जो पोस्त सोवियत इस्टेट है यानि कि जो पूर्व सोवियत गढ़राज है इस्टेट है वो अपनी जो पालसी है यानि कि जो संप्रभुता है रसिया के संबंद में लेकर के वो उसको साथ लेकर के अपना चल रहे हैं यानि कि हर किसी की संप्रभुता का जो सम्मान होता है उसको लेकर के चलना चाहिए जो economy और political ties होती है center powers होता है वो भी लेकर के अपना एक साथ ये लोग चल रहा है लेकिन यहाँ पर writer कर रहे हैं कि ये वही central Asia की foreign policy की बात कर रहे हैं यहाँ चाहिना के साथ अपना जो engagement कर रहा है जो ties लेकर के चल रहा है वो तो लेकर के चली रहा है successful है यह लेकिन जो European council president है Charles Michel वो कजागिस्थान और जुबेकिस्थान की यात्रा पर थे और उन्होंने अपनी यूई की commitment होती है यानि European Union की जो commitment है region of peaceful की लेकर के सब्रभुता को लेकर के integration cooperation को लेकर के यानि की सहयोग को लेकर के सांती को लेकर के वो उनका काना है कि EU अपनी प्रतिग्यां पर प्रतिबद्ध है और यह एक मजबूत संकेत देता है और इसी के साथ जो mister missile है वो पहली high level meeting जो Central Asia के लिटर के साथ होई थी अस्ताना में वहाँ पर उसके आयोजन में भी वो पहुंचे थे अब बात क्या निकल करके आ रही है कि जो basic parameter है अब यहाँ पर 5 के 5 ओ जो country है उनका ये वो कर रहे हैं कि जो 5 की 5 ओ country है वो उनकी foreign policy पर ये चर्चा कर रहे है कि जो parameter है तुर्कमेनिस्तान foreign policy का इसकी जो आजादी हुई थी 1991 के बाद से उसका official status है कि उदासीन था अब ये 2022 में जो ये फिरस निकल करके आए तुर्कमेनिस्तान नए प्रधानमंत्री जो सरदार नए प्रेसिडेंट जो सरदार बरदी मोहों मोह दो हैं उन्होंने इसका statement दिया कि हम जो है लगातार जो naturally based policy होती है एक अच्छा पड़ोसी समानता और पारस पर इक जो लाब होता है corporation उसको ले करके हम पूरे बिस्व में ले करके चलेंगे तो यह किसकी पालसी थी तुर्कमेनिस्तान की कि अपने पड़ोसीयों के साथ एक अच्छा बेवार सांधिफूल बेवार एक beneficial जो लाब होता है परस पर लाब उसको ले करके चलेंगे उजबेगिस्तान के केस में दूसरा रहा उसकी जो main priority थी उजबेगिस्तान के जो foreign policy है वो है regional security Central Asia में जो है सांती को ले करके जो छेतरी है सुरक्षा Central Asia में वो ले करके चलना चाता है और उसने जो है यह जो environment अफगानिस्तान का है यानि कि जो अफगानिस्तान में चहल कहल मचा हुआ है वो भी घटना इनके foreign policy में ले करके सामिल है और अधर जो priority है वो अधर डारेक्शन में जो इनके साथ जो जुड़ा हो है common wealth, independent states, member states, Russia, China, United States, European Union, Turkey, South Korea, Japan, Malaysia, Indonesia, Singapur, Vietnam यह सब जो है अपना ले करके, मतलब केवल इनी देशों के साथ मत देशिया के साथ नहीं बलकि यह पूरे के पूरे वर्ल्ड के साथ ले करके चल रहे हैं, A.C.I., European Union सब के साथ अब इसके बाद बात आती है किर्गिस्तान की, इनका जो चिंता का सबसे ज़्यादा बिसे होता है, जो DC factors है, वो है economic and security को ले करके, अब इनकी foreign policy में वही निकल के आया, post जो यह सोतंदर्था के बाद से अपनी economy और security को ले करके यह चिंतित रहते थे तो इनका जो 2000 election, 2021 में इनका election हुआ, और यह सैदर जवप्राव, जो president है यहाँ के कर्गिस्तान के, यह अपनी जो पहली official widget थी वो रसिया में ले करके गए और इसके बाद यह जो है रसिया से अपना security partner जो वहाँ पर रसिया के साथ जो engagement इनका हुआ, वो security के मुद्दे पर हुआ, ऐसा लगा कि जैसे रसिया जो है, अभी भी जो बिसकेक के खाड़ी होती है, जो बिसकेक है, वहाँ पर रसिया अपना जो सुरक्छा का इसू है, व और वो एक collective security treaty यानि CSTU का आयोजन कर रहा है, जहाँ पर जो उसकी जो कांत military airbase है, वहाँ पर अपना जो सुरक्छा treaty है, उसको बनाए रखा है और SENA को भी वो बनाए रखा है, तो यह जो multi-real engagement है करगिस्तान का, वो Eurasian member के साथ है, यानि कि Eurasian member economic union के साथ है, संगाई corporation organization CST CEO के साथ है, और यह Turkish state के साथ भी इनका organization है, अब यह तजागिस्तान की foreign policy की बात करते हैं कि जो तजागिस्तान की जो foreign policy है, वो उस पर बात करते हैं कि जो तजागिस्तान है, वो open door कूले करके चलता है, peace seeking policy को अपनाता है, यानि कि सांती रहे, खुला वाता वराण हो, यह स समानता के आधार पर और उनको respect दें, यानि कि जो यह किरगिस्तान, तजागिस्तान की जो foreign policy है, वो friendship, partnership को ले करके चलती है, एक अच्छा बेवार recognize करती है, equality पर ले करके चलती है, open door को ले करके चलती है, peace seeking को ले करके चलती है, यानि कि सांती के मार्ग का answer करने पर ले करक कि हमको post-soviet space जो था, उससे कुछ सीखना है, उसके लिए कुछ सीखना है, कि जो foreign policy का Central Asia में जो highlight हो रही है, यानि कि ये जो पूरी की पूरी foreign policy है, ये जो highlight कर रही है, एक सामान निक करेक्टर्स को, एक सामान निक बिसेस्ता को ले करके चल रही है, क्योंकि सब की जो बिसे कुछ है, वो जो रसिया के साथ, जो इनका pro है, multi-vector, यानि कि एक तरीके से आप कर सकते हो कि जो benefit है, उसको friendly maintain करने के लिए, समझोता करने के लिए, ये multiple player के साथ ये लोग ले करके चल रहे हैं, रसिया को सामिल करते हुए, तो Central Asia Republic, जो Central Asia के country है, वो post-soviet country जैसे जारजिया और यहाँ पर mainly जारजिया और मालदोवा की ये बात करते हैं, कि जारजिया और मारदोवा जैसे ये Central Asia के जो country है, सभी के साथ एक अच्छा बिवहार ले करके चल रहे हैं, तो जो post-soviet के country जारजिया और मालदोवा थी, उसके साथ भी ये लोग प्रासंगिक बन करके ले कर के चल सकते हैं, एसी बात नहीं है, कि जारजिया और मालदोवा को ये लोग तठस्त करते हैं, उसके साथ भी ये लोग चल सकते हैं, और ये जो Central Asia के जो country है, इनकी जो लंबी आकांचा थी, North Atlantic, यानि नाटों में समलित होने की, वो रसिया के साथ, जो इनका बिस्तार है, र और अगर आप ये लोग नाटों में सामिल हो जाते हैं, अगर बाइदेबे नाटों में सामिल हो गए और जो आप परमपरागत युद्ध छिड़ गया, तो जो सुरक्षा की गारंटी है, वो संभावना उसकी कुछ भी दिखाई नहीं देती, वो एक तरीके से उसकी सुरक का दिन है, 21 मही के दिन मालदों में 10,000 से ज़्यादा लोग जो कैपिटल उसकी राजधानी है, चीस नियू, वहाँ पर जो प्रो विस्टर्न गवर्मेंट है, उसकी जो पालसी है, उसको समर्थन में लेकर के आए, और जो मालदेव है, उसका कहना है कि हम यूरोपियन यू आउसर है, चांस है, हमारी जनता को कि वो सांती में रहे, लिव इन पीस एंड प्रोस्पियर्टी, तो इस तरीके से जो विस्ट का विचार है, जो वहाँ पर विस्ट के विचारों का समर्थन करने के लिए, जो यह सब है, वो सब तो ठीक है कि यह जो सिंटरल असिया के century है European Union NATO इन सब में सामिल होंगे वो ठीक है लेकिन जो रसिया की इस्तिति है रसिया की जो जेगृफिकली इस्तिति भोगोली कि स्तिति वो जहां पर है वह वहीं पर रहेगा जो रहा है वो हो रहा है उससे उसका कोई भी लेना देना नहीं है और जो जारजिया और मालदो हैं वो कहीं ने कहीं जो उसका जो multi-victor foreign policy है उसके जो विस्वास है उस पर जो एक redeem होता है जो एक createable तरीका होता है उस विस्वास में अपने जो अच्छे पड़ोसी के रूप में है उसके जो कारण है वो कम नहीं कर सकते तो इस हिसाब से उन पर जो विस्वास है वो कम नहीं किया जा सकता एक प्रासंगिक तोर पर उनको लेकर के चलना होगा और जो पीसिंग पालसी है यानि कि जो जारजिया और मालदयों को उनके लिए सभी जो सेंट्रल एसिया के कंट्री हैं विस्वास करते हुए आगे बढ़ें और इस तरीके की जो विचारधारा है वो लेकर के आए अदरवाइज ये जो बिचारधारा है कि जो पूर्ब सोबियस संग के पहले की कि हम उनके साथ नहीं लेकर के चल से नहीं चल सकते प्रासंगिक नहीं है इस तरीके की अगर एक वातावरान जन्म लेता है तो नो डाउट की आगे के लिए हर चीज के लिए ये सब एक ग्रिटर जो है रिस्क वो ला करके खड़ा कर देगा और उसको जो रोकना है वो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी तो यहाँ पर जो यह सेंटरल एसी या कि फारण पालसी की बिसे में अपनी बात लेकर के आते हैं इसके बगल का जो आडगिल है यानि कि रिडिंग ये ये वाला आडगिल ये वाला आड ये जो जो इसका जीडिपी घ्रूथ होता है जो ये सब है उसको लेकर के अपनी बात आया अब इसमें क्या बात कही गई है इसमें जो बात कही गई है वो है कि जो जीडिपी है जो GDP है वो जनवरी मार्च की तिमाही के लिए 6.1% का अनुमान है कि वो 6.1% के हिसाब से ग्रो की है ग्रो कर रही है और ये जो अनुमान है वो पूरे साल की जो अनुमानिच GDP है उसको 7.2% रहेगी थोड़ा बहुत बढ़ाने में उसको help मिल सकती है चोथी तिमाही के लिए जो GVA है पिछले तीन महीनों से उसका जो विकास है उस विकास में व्यापकता आधारित विकास की तरफ वो इसारा कर रहा है जो अम्ब्रेला, यूनिटिल्टी, सर्विस सेक्टर्स होती है उसमें electricity, बिजली, गैस, वाटर की जो सप्लाई होती है वो उसके साथ बृद्धी कर रहा है और जो व्यापार की सर्वगराही स्रेडी होती है होटल, ट्रांसपोर्ट, कम्यूकेशन ये सब भी बढ़ रहा है इसमें से आथ में से केवल दो सेक्टर्स की कमी हुई है वो ग्रोफ नहीं किया है अब यहाँ पर राइटर कर रहे हैं कि जो निर्माण सेक्टर्स होता है वो 10.4% से लीड किया पूरे के पूरे सेक्टरल ग्रोथ में होटल और ट्रांसपोर्ट 9.1% ग्रोथ किया जी बिये में ये दोनों जो सबसे बड़े छेत्र हैं 13.1% ग्रोथ हुई क्योंकि जो कोविड-19 की आसंका कम होने के कारण इसमें फिर से उछालाया जो बिनिर्मार छेत्र था वो सिल्वर लाइन पर आ गया है दिसंबर की जो ति परसंट टूटल हुआ और इसका जो आकड़ा निकाला जा रहा है वह आकड़ा निकाला जा रहा है कि जो SP Global Survey की जाती है उसके आधारित पर जो सूचकांक की होता है उस्की जो रीपोर्ट है वो तर बिस्तार के तरफ बता रही है और PMI जो रीडिंग है वो जनवरी तो 2021 के बाद से फैक्टरी आडर में ब्रिधी की तरफ लेकर के चल रही है कि फैक्टरी जो आडर है उसमें ब्रिधी हुई है इस वर्स जो बैस्विक आर्थिक मंदी हुई ग्लोबल स्लो डाउन आया एक जो डिमांड सेक्टर्स की तरफ से अनिशित्ता आई यानि कि कुल मिला करके मार्केट डाउन था उसके बावजूद बढ़ती आर्थिक मंदी सहीत अर्थवेवस्था के लिए जो मजबूत बिप्रिष्ट स्थीतियों का सामना करने में ये लोग सफल रहे यानि कि इतने क बावजूद ये अपना जो होता है कि हम सामना कर ले जाएंगे वो अपना करने में ये लोग सक्सेस्फुल रहे अब जो बात निकल करके आती है कि इसके बावजूद जो बित्तियों सेक्टर्स है यानि कि वो सेक्टर्स जोखिम में है यानि कि ब्राइटर कर रहे हैं कि ब GFCF यानि कि grass यह जो है इसका जो full farm होता है वो full farm है fixed capital यहाँ पर जो है GFCF यहाँ पर हम थोड़ा सा देख नहीं पा रहे हैं और यह जो इसका full farm निकल करके आता है यहाँ पर gross fixed capital तो यह जो है वो 8.9% की तरफ से बढ़ रहा है अब यह 8.9% की तरफ से अपना लेकर के चल रहा है अब यह 20.8% की तरफ क्या हुआ रिबूस्ट किया यानि कि सरकार और यह 20.8% की लेकर के रिबूस्ट हुआ क्योंकि यहाँ पर जो है सरकार के द्वारा क्या किया गया कि सरकार के द्वारा आउसन रचना में बहुत ध्यान किया गया जो public investment होता है public work जो होता है वो पूरा का पूरा बहुत ही बेतरी धंग से सरकार के द्वारा किया गया और इसके बाद जो capital expenditure होता है यानि कि जो पूजी की वे होती है वो लेकर के सरकार के द्वारा किया गया अब यह अपना इसके चलते यह जो GFCF है यह साल दर साल क्या कर रही है कि 20 जो 8.9% से बढ़ रही है तो यहाँ पर यह बात निकल करके आती है अगे क्या कहते हैं कि जो investment हुआ है investment में वो रोजगार के लिए बहुत ही अच्छा है रोजगार कर रही है रोजगार उससे निकल करके आएगा तो वो रोजगार के लिए best है उससे रोजगार निकलना चाहिए रोजगार वो लेकिन जो नीजी अभी भी जो एक सबसे बड़ी समस्या बन करके सामने आई है कि नीजी खपत खर्च यह क्या है कि नीजी खपत खर्च यह मजबूत इस्तिती हांसिल नहीं कर पाया और जो नीजी उपभोग व्य है वो 3.2% का अनुमान मार्च तिमाही में वदिसे हैं यानि कि जो निजी ब्या किया जाता है वो 3.2% के अनुमान से हैं और इसमें जो GDP सेयर है वो 8 तिमाही में अगर जोड़ा जाये तो 55% तक कम हो गया है यानि कि 8 तिमाही को अगर आप जोड़ते हुए इसकी करना करोगे तो यह 55% तक कम हो गई है और इस वर्स की जो बात की जा रही है भारती मौसम के द्वारा कि जो वर्सा की संभावना है वो बहुत कम है और वर्सा क्योंकि एल्लीनों आ गया है और इल्लीनों के आने से जो वर्सा हो रही है वो तो कमी हो रही है उसका उसका इपेक्ट क्रिसी उत्पातन पर पड़ेगा संबंधित ग जो सहायक बनी होती है यानि कि अगर लिनो आ गया बारीस कम हो गया डिमांड गड़ गया तो उनको राज़कोशी और मुद्री कुपाय करके विकास को आगे लेकर के चलना चाहिए विकास को सहायक जिससे बन सके जिससे विकास करने में वदद मिले वो अपना लेकर के चलें अपना लेकर के करते रहें अब यहां पर एक यहां पर जो बात निकल करके आती है फ्रेंड्स वो बात क्या है आईए हम लोग देखते हैं यहां पर देखिए रेसलर की बात की जा रही है और वो है यह यह वाला रेस्टिंग फार वो यह है कि जो रेसलर के डिमांड है वो यह है कि जो WFI के प्रेसिडेंट है भारती जंता पार्टी के मिंबर संसत के जो मिंबर है ब्रिज भूसर सरन सिंग वो अभी एक्क्यूस्ट किये गए कथित तोर पर उनको अपराधी सापित किया गया सेक्सूल हरास्मेंट को लेकर के वो लगातार जो है उनपर डिसकस की जा रही है चर्चा का केंदुब्रिंद रहे हैं कि उनको जो है गिरफतार करने की मांग की जा रही है और ये जो है जो टक्निकली इन्वेस्टिक जो प्रोटेस्ट हो रहा है ये प्रोटेस्ट इस नो ला इसमें कोई दो राय नहीं है कि कानून जो है अपना कारे कर रहा है तथी इस बात की है कि जो सांसद हैं रूलिंग पार्टी के उनको निंदा करने के बज़ाए वो बहुत ही आराम से बहतरी नढंग से रह रहे हैं और जो उनको पोस्कों के अंदर जो इंकलूट किया गया है यानि कि एक सेक्सूल हरास्मेंट को ले करके उनकी निंदा करनी चाहिए इसके बावजुद वो एक जो उनकी पब्लिक लाइफ है वो सब बहुत ही बेस्ट है और जो ये आरोप उनके उपर लगे हैं इसके चलते उनको जो एडिनिस्टेशन से संग के अध्यक्च पत से उ और हम नारी जो स्टेटर से हम रिपोर्ट को जल्द ही कोर्ट में सामिल करेंगे लेकिन तत्थ क्या है कि जो फोर्स है पुलिस फोर्स है तो बे जो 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 पुलिस ने अपनी जो सोसल मेडिया होती है उससे अपना जो तत्थ होता है कि जांच को रोकने का वो जो पोस् ये wrestlers होते हैं उसमें जो सामिल है international medal winners भी सामिल है ये अभी हैतराबाद में गंगा घाट पर अपना medal जो है प्रभाहित करने के लिए गये थे हलांकि back moment में वापस भी आ गये लेकिन ये justice के लिए कहीं न कहीं एक तरीके से मांग की जा रही है उनके द्वारा और फिर ये जो protest की जा रही है ये wrestler के द्वारा इसमें civilian support भी मिल रहा है international sport भी मिल रहा है international olympic committee united world wrestler ये लोग भी इसको support कर रहे हैं और police के द्वारा जो अभी parliament का integration हो रहा था और police द्वारा wrestlers को पीटा गया था उसकी निंदा की गई इसके बाद उत्तर परदेश और हरियाड़ा के जो मिल हो गए हैं तो इस दोरान जो मिस्टर सिंग है उनको जो है ruling party से निंदा का सामना करना चाहिए था लेकिन जो वो अपना जो नेत्रित वा उनके जो संरचक हैं उनके अंदर में वो enjoy कर रहे हैं और इसके बाद ये UP के जो कैसर गंज इलाके से जो protest होता है उस पर UP के कैसर लेकर इलाके से एक सकतिसाली सांसत हैं वो जो है wrestler पर आरोप लगा रहे हैं उनके जो आंदोलन कर रहे हैं उनको एक supporter बता रहे हैं और एक बार जो है कथी तोर पर टाड़ा केस में Mr. Singh जो है वो सामिल किये गए थे और तब से BGP में जो इनका कदबा है जो इनका मुल है व जानी कि कहने का मतलब जो दंड देने का तरीका है उसको punish करने का तरीका है ये पूरी तरीके से जाच के आधार पर होनी चाहिए अगर कोई भी person हो अगर जाच में वो दोसी पाया जाता है तो निश्ची तोर पर उसको दंडित किया जाना चाहिए और Mr. Singh के खिलाफ जो आर अगर केस के जाच की जाती है तो अगर उसमें कुछ निकल करके आता है कि यानि कि कतित तोर पर अपराधी है या दोसी पाया जाते हैं तो निश्ची तोर पर दंडित किया जाना चाहिए और इस तरीके से होना भी चाहिए यानि कि कोई भी person हो चाहे कितना भी बड़ा नहो अकर वो कानून तोड़ता है या उलंगन करता है तो उसको दंडित किया जाना ही चाहिए तभी एक जा करके एक हम अच्छा मैसेच दे सकते हैं आल जो विक्टिम्स हैं जो पीडित हैं जो उम्मीद करते हैं कि भारत में अगर इस तरीके की कोई भी घटना होती है तो उसके प उसके पग्रती जो टालरेंस की नीथ होती हंडके और ये पूरा का पूरा आपका जो आर्ड़ेकल का पार्ट है वो आड़ेकल था अब जो news analysis का पारड़ है उस पे हम लोग चलते हैं और news analysis में क्या निकलकर कर आता है आह यह देखते हैं यहां पर देखिए news takes में तीन बातें निकल करके आ रही है और नियो जनालसिस जो है वो है क्या कि जो जूड़ीसियल पैनल है यानि कि अभी कौन गया है मडीपूर आपको पता है कल हमने बताया था कि जो ये ममित्सा हैं ये ममित्सा मडीपूर गए हुए हैं और वहां पर मडीपूर में इस्थिती ज जो बात चित की है, वहां के लोगों से मिले और सांती बनाये रखने की उम्मीद की, इन्होंने जूडिसियल कमीशन को तयार किया, इसका जो वाइलन्स हुआ है मडिपुर में, उसकी जाच करने का एक जूडिसरी कमेटी गठित की गई, हाई कोर्ट में जो रिटार्ड चीप जो है, ये बात कही गई, कि एक जूडिसरी कमेटी का गठन किया गया, कि इसकी जाच की जाए, अब देखिए बात क्या निकल करके आती, आगे इन्होंने ये भी कहा कि CBI भी अपना जाच इस तरीके से कर रही है, तो ये जो है, अब आगे जूडिसरी कमेटी जो गई है, कि एक दसमलों पांच लाख करून रुपए, जी एस्टी जो कलेक्शन हुआ है, वो डेढ़ लाख करून रुपए से क्रास कर दिया है, और मई में 11.5% जो है जी एस्टी कलेक्शन हुआ है, वो एक तरीके से जो इंडियन वो होय, क्या कहते हैं कि गुड्स एंड सर्विश स्टेक्स, उसका कलेक्शन की बात की जा रही है, उसका जो कलेक्शन हुआ है, वो इतने पे जाकर के हुआ है, अब यहाँ पर मई में उसका जो आंकड़ा दिखाए गया, वो 11.5% और यह जो है टोटल 1.5 साथ लाख करून रुपए जाकर के हुआ, अब यहाँ पर जीएस्टी का कलेक्शन तो दिखा दिया गया, लेकिन अब आगे की बात, आगे जो निउज निकल करके आती है, वो कौन सी निउज है, उसको हम लोग देखते हैं आगे जो निकल करके आते हैं वो देखिए बहुत important news है क्योंकि कल इंडिया और नेपाल में संधी हुई थी इंडिया और नेपाल के प्रधानमंत्री आए हैं भारत में अब उनके बीच क्या कुछ हो सकता है हमारे प्रधानमंत्री जी भी है अब समझोता हुआ है अब क्या सम है समझोते को ले करके अभी नेपाल के प्रधानमंत्री आए हैं और भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी दोनों लोग आपस मिले और एक agreement हुआ किस पे energy को ले करके energy transport को ले करके कि नेपाल की जो energy transport है वो बंगलादेश जाएगी भारत के रास्ते से जो हाइड्रो पावर है नेपाल का उसको बंगलादेश जाएगी वो और किस के रास्ते जाएगी भारत के रास्ते तो भारत के रास्ते कैसे जाएगी जो भारत का जलमार्ग है अब आगे जो है यहाँ पर इंडियन जो inland waterway है उसको खोला जाएगा यानि कि वो जो ट्रीटी हुई है वो नेपाल की जनता के लिए भारत का जो जलमार्ग है वो उप्योग कर सकेंगे इसके बाद यहाँ पर जो नेपाल इंडिया नेपाल बिजन है दो हजार बाइस के लिए उसको कार्पोरेशन पावर सेक्टर्स के लिए यह इंडिया का जो गोल है वहाँ पर नेपाल पावर ट्रेड का ल नई पाइपलाइन है उसका जो सिली गुरी से जापा जो पूरुवत्तर नेपाल में है नई पाइपलाइन बिचाए जाएगी फिर इसके बाद यहां पर एक और एग्रिमेंट हुआ जो यहां पर इसके बाद गोरखपुर भुटावल ट्रांसमिसन लाइन जो है उसका भी यह पार्टिसिपेट दोनों लोग करके अपना उद्गाटन किये फिर इसके बाद जो ट्रेटी हुई ट्रांसिट को ले करके यानिकी इनर्जी को ले करके इंडियन आइनलेंड यानिकी भारती जलमारग का उपयोग को ले क्योंकि बारती जलमार्ग से ही लेकर के दोनों इनर्जी सेक्टर जाएंगे फिर यहां पर जो इंडिया रेलवे कारगो है इंडिया रेलवे कारगो ट्रेन प्राम जो बातांसा इंडिया में बाताना है और नेपाल यह कस्टम याड तक यहां पर लेकर के जाएगी फिर यह कह सकते हो आपके जो परिवहन के सुविदा है जो परिवहन है और इसके बाद परिवहन के अलामत जो यह निकल करके आ रहा है जल्बिद्धुत परियोजना इन सब का बेहतरीन धंग से उपयोग किया जाएगा अब यहां पर एक और नियूज निकल करके आई है वो नियूज कर रहा है एक सेमी कंड़क्टर जो टेकनालजी यूज होती है उस पर अपना वर्क कर रहा है उसको ले करके चल रहा है अब उस पर क्या निकल करके आती है क्या बात निकल करके आती है उस पर देखने लाइक बात होगी अब आगे और बहुत आज बहुत आज बहुतरी बहुत निवान करने करे हैं स्षुन्ट मुधों इस इट्र हम स्वारे है रही है अगे जो इस इट्रोफ ulitorky, आगे जह सी जई फ्रस्थ पर है और वो यह है कि अजुक्त ह novoys कि भी आज हूं से अर निव सा की भी है अब यह बत कहीं जा रही है मोर दें यानि कि जो इलेक्ट्रिसिटी है इंडिया जो कमिट्मेंट लिया हुआ है कि अब हम 2030 तक जो रिनोबल एनर्जी है उसके सोर्स से बिजली उत्पादन करेंगे तो यहाँ पर यह कह रहा है कि जो इलेक्ट्रिसिटी का जो उत्पादन है रिनोबल एनर्जी से वो 2030 तक इसका आधा कम्प्रीट हो जाएगा यह बात कही है कि जो अपना सजिस्टिट गिया है उन्होंने अपना कहा है कि यह जो अचीवड एयर होगा जल्द ही 2026 तक जो है य कम्प्रीट कर लिया जाएगा और इसके बाद निशनल इलेक्रिसिटी प्लान जो तयार किया गया था उसमें 5 साल पर इंडिया की जो करेंट एलेक्रिसिटी है उसको आवसकता है किस चीज की जो चुनोतियां है उसमें सारी की सारी बाते कही गई थी और यह जो नॉन फॉल इसकी 68.4% से बढ़ने की संभावना है और यह 2021 तक चलेगी और इसके बाद अप्रेल 2023 तक 42.5% लेकर के यह रहेगी फिर यानि कि जो एनरजी वाला पार्ड है वो जीवासम उर्जास पर जो आधारित था वो हट रहा है और जीवासम उर्जासे जो रिन्यूबल एनरजी पर डिपेंडेंसी है वो अब कहीं कहीं बढ़ रही है और यह बात यहाँ पर इनके द्वारा पूरी की पूरी कहीं गई है अब यहाँ पर केंदर सरकार देखिए यहाँ पर एक ऐप लेकर के आये हैं मोबाइल एप है लोन रिक्वेस्ट के लिए पीम स्वानिधी स्कीम के तह 2020 में लांच की गई थी जो पैनडेमिक इस्ट्रेस आया था यानि कोवीड आया था उससे उभरने के लिए और इसकी जो सुविधाय हैं जो वरकिंग कैपिटल होता है वो 10,000 रुपए तक फ्री लोन है इसके बाद 20,000 और 50,000 रुपए पर 7% यहाँ पर इंट्रेस्ट सबस इनको मिल चुका है अब यहाँ पर NCRT, NCRT जो है कच्छा 10 की जो साइन्स की बुक है वहाँ से पिरियाडिक टेबल हटाने की बात कर रही है पिरियाडिक टेबल उसको हटा देगी अब इसी प्रिष्ट पे और भी बहुत सारी नियोजे हैं वो नियोज किया है उसको हम लो हो रहा था उसमें ये रसियन मंत्री से मिले और रसिया के साथ जो संबंध होता है उस पर इन्होंने बात की पूरी की पूरी और आगे भी उसके संबंधों में यानि की मिलने की बात की G20 की बात की यसीयों की बात की भारत जो है इस पर अपना जो रसिया से संबंध है वो म पर चाइना का तस्भीर है जो चाइना एलेसी को लेकर के उलजाया रहता है भारत को उस पर बात की जा रही है कि जो नीव डिलही में इस तरीके की बात की गई पहली बार यानि की 27 मीटिंग भी हुई लेकिन जो बात निकल करके आना चाहिए वो निकल करके नहीं आई यानि क कोई समाधान इसका नहीं निकल सका अब आगे के लिए क्या होता है देखते हैं मेडियम रेंज बलेस्टिक मिसाइल अगनिफस्ट है अभी कल जो है उडिसा में उसका टेस्ट किया गया सफलता पूरवक और NHRC है यहां पर रेलवे करमचारी की इड़ेत हो गई थी जहारकंड में उसको नोटिस दी है तो फ्रेंड्स ये पूरा का पूरा आप लोगों के लिए नियो जनालसिस पार्ट खतम हुआ नियो जनालसिस हुआ और NHRC पहले भी हो चुका है तो आई होप आप लोगों को पूरा का पूरा मैटर समझ में आ गया होगा आप लोग जितना हो सके उतना लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा हम लोग मिलते हैं कल के लेक्चर्स में तब तक के लिए एलोड आप थैंक्स जैहिन जै भारत